Hey what's up guys, मैं हूं vish brandy और आप देख रहे हैं mango. सो गाइस, ये है two minute tips. जो आज two minute tips में हम टूल के बारे में देखने जा रहे हैं वो है perspective crop tool. अब perspective crop tool है क्या? देखिए, perspective crop tool का सिंपल से इतना फंक्शन है कि आपने कैम स्कैनर यूज करा होगा या फिर और भी ऐप्स यूज करे होंगे जिससे डॉक्यूमेंट स्कैन करते हैं, तो उसमें कोई भी इमेज जो है आपकी जब भी टेढ़ी आती है तो कैम स्कैनर क्या करता है, उसको सीधा कर देता है और आपको एक ऑप्शन देता है कि कस्टमाइज crop करने का, आप टेढ़ा मेढ़ा करके उसे crop कर सकते हैं। तो बेसिकली इसका भी वही काम है। अब मान लीजिए कि ये जो स्क्रीन है ये टेढ़ी है, ठीक है, तो मेरे को लेकिन स्क्रीन की फोटो चाहिए। अगर यहाँ पर डॉक्यूमेंट होता तो बात अलग है, डॉक्यूमेंट चाहिए होता तो आप मान के चलिए ये चाहिए, तो मैं इसको क्लिक करता हूँ और ड्रैग करता हूँ जहां तक मुझे चाहिए। अब क्या है, यहाँ पर ये आपके ऑप्शंस आ गए, इसको ड्रैग करके आप एडजस्ट कर सकते हैं जहां तक आपको चाहिए। मैं इसको एडजस्ट कर लेता हूँ जहां मुझे चाहिए एंड then ठीक है, तो परफेक्टली तो नहीं इतना मैंने एडजस्ट करा, तो अभी ऐसे ही एडजस्ट कर दिया इसे। तो ये देखिए, मैंने अपनी स्क्रीन को सिलेक्ट कर लिया perspective tool use करके और एंटर दबा दिया। अब देखिए क्या करा इसने, पूरी इमेज को स्ट्रेट कर दिया, जो कि हमारी इमेज जो थी टेढ़ी थी, लेकिन इसने क्या करा उसको स्ट्रेट करके मुझे एक सिंपल फॉर्म में दे दिया। और बहुत ही अच्छा लग रहा है मुझे कि मेरी मेरे को यहाँ पर रैप टूल का यूज नहीं करना पड़ा और भी टूल्स का यूज नहीं करना पड़ा ताकि मैं अपनी इमेज को सीधा कर सकूं। सीधा मैंने perspective tool लिया, जितना एरिया मुझे चाहिए था मैंने सिलेक्ट करा और उसने स्ट्रेट करके मेरे को सामने दे दिया। सो गाइज, ये था perspective tool का यूज। तो गाइज देखिए, ऊपर जो ऑप्शंस है जैसे कि ये विड्थ हाइट है, यहाँ पर रेजोल्यूशन है और ये फ्रंट इमेज क्लियर है और शो ग्रिड है कि नहीं है। तो ये सारी चीजों के बारे में अगर डीपली जानना चाहते हैं तो मेरा पूरा tutorial है, बेसिक फोटोशॉप की एक प्लेलिस्ट है, आप उसको देख सकते हैं। और गाइज आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए चैनल को। कोई भी क्वेश्चन हो तो कमेंट करिए और अगली बार फिर मिलेंगे तो किसी और टूल के बारे में देखेंगे। तब तक के लिए stay safe, stay healthy and be creative.